हेलो दोस्तों, गर्भावस्था एक महत्वपुर्द समय होता है, जिसमें सही आहार लेना अत्यांत महत्वपुर्द नहीं फल और सबजियां गर्भवत्ती महिला के लिए बहुत लावकादी होते हैं, उनमें से एक पर्मुप फल है अमरूद, अमरूद न केबल स्वादिष्ट होता है, बलकि पोशक तत्मों से भरपूर भी होता है आज मैं आपको अमरूद खाने के फैदे बता रही हूँ, जो महिलाएं गर्भावस्था के दौरान अमरूद का सेवन करती हैं, उनके सीसु का विकास ही तरीके से होता है दोस्तों इसमें कौन-कौन से वाइटमिन समिंदल्स होते हैं और गर्भावती महला के लिए क्यों भायदे बन रहे हैं, पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से देने जा रहे हूँ सबसे पहले मैं आपसे आगरह करती हूँ, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि अच्छी अच्छी जानकारी आपको समय समय पर मिलती रहें दोस्तों, अमरूद में बाइटमिन सी होता है, जो रोग प्रति रोधर छमता को बढ़ाता है, आपको जल्दी बिमारी नहीं लगती है गर्भावस्था के दोरान, जल्दी जल्दी बिमारी होना, बुखार लगना, छेके आना, खासी होना अच्छी बात नहीं है बाइटमिन सी की मात्रा अमरूद में होने के कारण, आपके सरीट को स्ट्वांग बनाने का काम करता है, रोग जल्दी नहीं लगता है, मौसम चेंज होने पे आप बिमार नहीं परती है इसलिए अमरूद का सेबला को जरूर करना चाहिए अमरूद में फैबर की उच मात्रा होती है, जो पाचन तंतर को सुचारू रखने में मदद करता है अक्सर गर्भवत्य महिलाएं गर्भावस्था के दोरान पेट की समस्याँ से जूचते रहती है फैबर की मात्रा ज्यादा होने के वज़े से आपका पेट भी साफ रहेगा और गर्भावस्था के दोरान पेट फूलने, खत्री धकारें और गैस की समस्याँ नहीं रहेगी अमरूद में फोलेट और फोली केशिड की मात्रा बहुत ज्यादा होती है और ये दोनों ही तत्र गर्भावस्था के लिए महत्वपुर्ण होता है इससे सिसु के मस्तिस के विकास और रिड़ की हदियों के विकास में सहायक होता है अगर आप चाहती है आपका बच्चा सष्थ पैदा हो जन्म दोसों से दूर रहे तो आपको अमरूद का सेबन जरूर करना चाहिए अमरूद में एंटियोक्सिडेंट जैसे केरोटिन, लाइकोपीन और बीटा केरोटिन होते हैं जो आपके सरीर को स्ट्रेस से बचाते हैं आपके सरीर को मजबूती प्रदान करते हैं और आपको रोगों से लड़ने की छमता प्रदान करते हैं तो आपको अमरूद का सेबन इसमें जरूर करना चाहिए बाइटिमिन ए अमरूद में प्रचूर मातरा में पाय जाता है जो सीजो के आँखों की विगास के लिए बहु जरूरी होता है आपने देखा होगा आजकल बच्चे जन्म लेते हैं और चस्मा लगाए होते हैं आपके बच्चे के साथ ऐसा नहीं होगा आपके बच्चे की आँखों की दोस्त में अच्छी रहेगी अगर आप गरभावस्था के दोरान अमरूद का सेबन करते हैं तो आईरन की कमी के कारण अक्सर महिलाओं को एनिमया की समस्या हो जाती है सरेज में खों की कमी होने पर बच्चा स्वस्त पैदा नहीं होता है आप भी पूरे गरभावस्था में प्रिसांद रहेंगी आइरन की उच्च मात्रा होने के कारण अमरूद एक प्रेगनेंट महला के लिए बहुँ जरूरी फल होता है दोस्तों इसलिए आपको आइरन का सेवन जरूर करना चाहेगे आइरन सीसु के विकास में भी महत्वपुन भूमिका निभाते हैं अमरूद में बाइटमिन B3 यानि नियासिन और बाइटमिन B6 पायरिडाक्सिन होते हैं जो मस्तिस के विकास और तंतर का तंतर के सही कारज के लिए महत्वपुन होता है और ये बाइटमिन उर्जा उत्पातन में भी मजबूती प्रदान करते हैं मदद करते हैं जो गर्भबत्ति महिला उर्जा से भरपूर नहीं रह पाते हैं ठकान हो जाता है कमजोरी रगती है उनको अमरूद का सेबन जरूर करना चाहिए ताकि उनका सरीर स्ट्वांग बना रहे अमरूद में पोटेसियम की भी अच्छी मात्रा होती है जो रक्तचाप को निँद्रत करने में मदद करता है गरभाबस्था के दौरान उच्छ रक्तचाप एक गंभी समस्या हो सकते है तोस्तों और पोटेसियम लुगत अहार इस समस्या को कम करने में मदद करते है तो अमरूद का सेबन आपको जरूर चाहिए जिन महिलाओं का वजन जल्दी से बढ़ जा रहा है प्रेग्नेंसी के बाद वजन गेन हो रहा है उनको अम्रूद का सेवन जरूर करना चाहिए ये वजन नियंत्रन में मददकार होते हैं कई महिलाओं की तचा खराब होने लगते हैं बाल खराब होने लगते हैं, अमरूद में उपस्थित बाइटमिन्स और एंटियोक्सिदेंट तचा और बालों को स्वस्त बनाय रखने में मदद करता है, और गरभावस्था के दौरान हार्मोनल बदलाव के कारण जो समस्याइं आती है, उससे भी बचाता है, कई महिलाओं को गर भावस्था के दौरान पेसाव की समस्या हो जाती है, आपको अमरूद का सेबन जरूर करना चाहिए, ताकि पेसाव संबिंदी कोई भी समस्याइद के साथ नहीं हो, और संकर्मन से बचाता होते रहे, अमरूद का सेबन करने से, मोड्लिंग सिकनेस को भी कम करने में म पर जो अमरूद का सेबन करते हैं वो बैलेंस में रख सकते हैं अपने मदों में दोस्तों अमरूद में उपस्थित कैल्सियम और फासफोरस हद्यों को मजबूत बनाने में मदद करते हैं गर्भावस्था के दोरान सीशु के विकास के लिए मां के सरिर से कैल्सियम दिया जा है आपको जरूर अमरूद का सेबन करना चाहिए ताकि गर्भावस्था के दोरान कोई समस्या हो तो वो नहीं हो और सीशु का विकास समझे तरीके से हो मैं आसा करती हूं यह जानकानी काफी पसंद आई होगी आप प्लीज इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें आपका बहुत बहुत धले बात थैंक्यू भरी मच्छ अ झाल